22 जन्वरी को अयोध्या में राम जी तो विराजमान हो गए हैं लेकिन सीता राम भक्तो को अब माता सीता के आने का इंतिजार था और अब राम जी ने अपने भक्तो का ये इंतिजार भी खत्म कर दिया पता दे कि अब माता सीता का दिव्य और भव्य मंदिर बनने जा रहा है माता सीता के भव्य मंदिर के बनने की पुष्पी खुद मध्य परतेश के मुख्य मंदरी डॉक्टर मोहन यादव ने की है सियम यादव ने इस मंदिर को स्री लंका के दिवूरम फोला में बनाने की बात की है उन्होंने बताया कि स्रिलंका में माता सीता का मंदिर बनने का ये फैसला पुर्व मुख्य मंदरी सिवराज सिंग का था उन्होंने कहा कि हम पुरानी योजनाओं पर काम करने की सोच रहे हैं स्री लंका हिंद महासागर के उत्तर में इस्तित एक दूइप है जो भारस से महज 31 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है देश के नुवारा एलिया शेत्र की पहारियों पर वो पवित्र इस्थान भी मौजूद है जहां माता सीता ने अगनी परिक्षा दी थी इन पहारियों पर हनुमान के चरण के चिन भी देखने को मिलते हैं और इस जगह पर रिंग फेस्टिवल भी मनाया जाता है माननेता है कि असोक वाटिका में ही माता सीता को भगवान हनुमान ने स्री राम के अंगूठी दी थी इसी आधार पर यहां प्योहार मनाया जाता है भारत और स्री लंका के बीच एतिहासिक रिस्तों की मजबूती के पीछे एक कारण यह भी है इसलिए सीम यादव का कहना है कि मद्धेपरदेश सरकार मा सीता के मंदिर बनाने के कई साल पूराने सपने को पूरा कर सकती है बतादे कि मद्धेपरदेश के सीम डॉक्टर मोहन यादव अक्सर धार्मिक मुद्दों पर बात करते हैं हाल ही में उन्होंने 2028 में होने वाले कुम्ब मेले को लेकर कहा कि इस बार पूरी दुनिया देखेगी कि मेले का आनंद कैसा होता है।